प्रदान मंत्री के सिगनेचर के साथ आया है तो एक चीज तो है कॉंग्रस की गारंटी देखकर मोदी जी प्रभावित हुए लेकिन हम तो अपनी गारंटी को पूरा करते है मोदी जी आपकी तेरे जुम्ले थोड़ी फेकते है लेकिन अच्छी बात है कॉंग्रस से सीखते रहे है इसको गारंटी दीजे दो तीन चीजे लेकिस में बड़ी रोचक है प्रधान मंत्री घोषणा पत्र कर रहे है 36 गर भाजपा के लिए बतलब 36 गर भाजपा में अध्यक्ष है ना उनके आँ कोई वरिष्ट नेता है जिसके चेहरे पर घोषणा की जा सके खेर कोई बात नहीं मोदी जी आप किस गारंटी की बात कर रहे है आपकी खुद की गारंटी एक्सपायर हो चुकी है आपने तो बड़ी बड़े दावे किये थे बड़े बड़े जुमले किये थे अभी उनके बारे में याद दिलाती हूँ लेकि पहले 36 गर की बात कर लेते हैं आपने कहा आप 3100 में धान खरीदेंगे अरे मानेवर दस जगहें आपकी सरकारे हैं और उन दस जगहों पर एक भी जगह MSP ऐसी नहीं है MSP की मांग करते हुए सारे 700 किसानों की शहादत हो गई थी और आप अपने दंब और एहंकार में चूड रहे थे और उसके बाद भी MSP की कमिटी ने अभी तक कोई decision नहीं लिया है आपको क्या बंदिशे हैं लीजे decision MSP पूरे देश में लागू करिए यहाँ पराकर 300 MSP की बात करिएगा और बाकी जो हाँ पर 10 जगहें आपकी सरकारे हैं वहाँ पर जुन-जुना पकड़वाईएगा farmers को फिर आपने यहाँ पराकर एक और नया जुम्ला फेका आप कुछ एक लाग पद भरेंगे अरे 10 लाग से जादा सेंट्रल पद खाली पड़े हैं आपके एक हस्ताक्षर से भर जाएंगे पहले उसको भर दीजिए तो यह guarantee भी फुस पटाका निकली उसके बार आपने एक नई guarantee दी यह भी आपने हमसे सीखी अच्छी बात है आप राजिस्तान से यह सीख कर आए 500 रुपए में गैस सिलेंडर 10 जगे सरकारे हैं आपकी एक जगे आप 500 रुपए में गैस सिलेंडर नहीं बेचते हैं थोड़ी सी शर्म कीजिए इतना पाखंड और इतना मुर्ख इस देश की आधी आबादी को मत समझिए उसके बार आपने कहा ब्रेश्टा चार के खिलाफ आप एक आयोग खोलेंगे 36 गड़ में माने बार जो तोता है आपका अडानी उसकी जाच कब कीजिएगा उसके लिए कौन सा आयोग गठित करिएगा कब डियाराई और सेभी को बोलिएगा कि कुछ दस्तावेज खटा करें और उनकी जाच करें कब तक उनको बचाते रहिएगा आज सवाल इस बात का है और फिर आपने कहा कि आप पाच लाख जो आदिवासी हैं उनको पटे पर उनका पट्टा देंगे बगल में बहुत थोड़ी सी दूरी पर मध्यप्रदेश में आपकी सरकार चल रही है 18 साल के कुछासन में करीब 4 लाख आदिवासीों का बनादिकार से वो बल्चित हुए है हमने उनको बादा किया कि सरकार बनते ही हम उनके निरस्ट पटों को पुना बहाल करेंगे और उनको देंगे ये काम आप मध्यप्रदेश में क्यों नहीं कर पाए तो आपकी गारंटी भी आफी की तरह अब नए जुमले लेकर आप आएं लेकिन जो पुरानी गारंटी थी जो एकस्पायर हो गई उसका क्या हुआ क्या गारंटी थी अच्छे दिन आएंगे आप तो अच्छे दिन का नामी नहीं लेते आप कहते थे 15-15 लाख सब के अकाउंट में डालूँगा एक फूटी कौडी नहीं आई वो गारंटी भी एकस्पायर हो गई फिर आप कहते थे 2 करोर सालाना रोजगार बनाऊंगा अभी तक तो 20 करोर रोजगार बन जाने चाहिए थे अब आप 55,000 नियुकती पत्र माटते हैं जो काम कभी डाकिया करता था वो गारंटी भी रद हो गई फिर आप ने कहा था कि आप पेट्रोल और डीजल का दान 40 रुपए प्रती लीटर पर ले आऊगे और उसने तो शतक लगा दिया ये गारंटी भी आपकी फुस पता का साबित होई फिर आप कहते थे कि रुपए और डॉलर का जो मुल है वो एक हो जाएगा क्योंकि जैसे जैसे रुपिया गिरता है वैसे वैसे प्रधान मंत्री की प्रतिष्ठा गिरती है रुपिया तो 83 पार कर गया प्रतिष्ठा किस गोते में खाने में चली गई कुछ किसी को पता ही नहीं है तो मुझे ऐसा लगता है कि जो चीन को लंबी-लंबी आप फेकते थे कि लाल आखे दिखानी चाहिए और फलाना करना चाहिए आपने वो कुछ नहीं किया है आपकी खुद की गारंटी एक्सपायर हो चुकी है वोरिंटी भी एक्सपायर है तो मुझे असा लगता है कि 36 गरतों जो आपने अपने नाम पर जुमले फेके हैं ये काम बंद कर दीजे लोग आपकी असलियत से पूरी तरह से वाकिस है और अब आपके जुमलों में आने वाला कोई नहीं है और आपकी जानकारी के लिए बता दू मधिप्रदेश में थी ऐसे ही जाने थी छोटे से बच्चे से बुला जुमला उसने कहा मोदी ये असलियत है आपकी